Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज ऐसी रेमेडी लेकर आई हूँ आप सबके लिए जो कि बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करेगी, इफ़ेक्टिव है। ये सभी एज वालों को सूट भी कर जाती है और बहुत ही इफ़ेक्टिव है, बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट आता है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। नीडी लोगों को जिनको ज़रूरत है इस वीडियो की, उनको ज़रूर शेयर कीजिएगा, जिससे कि उनकी भी हेल्प हो जाएगी और मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा, जिससे कि मैं आप सबके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आती रहूँगी, इफेक्टिव वीडियोस लेकर आती रहूँगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा विद बेल आइकन। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सिंपली आपने लेना है करी पत्ता। जी हाँ, करी पत्ता अगर आप डेली सुबह खाते भी हो ना, सिर्फ दो पत्ती आपने इसकी खानी है और ये आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करता है। तो मैंने ढेर सारे करी पत्ते को लेकर उसको ड्राई कर लिया था। आपने धूप में ड्राई नहीं करना है, आपने छाँव में ही इसको ड्राई करना है। उसके बाद इसको मैंने ग्राइंड कर लिया था और ये हमारा पाउडर रेडी हुआ है। तो इसमें थोड़े बहुत वो रह गई हैं, डंडियाँ रह गई हैं इसकी, मैंने वो ठीक से लीव्स में से अलग नहीं की थी, इसकी वजह से ये वाइट वाइट दिख रहा है। तो आप इसको एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हो, जब भी इस्तेमाल करना है कर सकते हो। तो अब आपने एक खाली बाउल लेना है, स्टील का बाउल लीजिएगा, डबल बॉइलिंग मेथड करोगे तो, नहीं तो धूप में रखोगे तो भी आप ऐसे इस्तेमाल कर सकते हो। चार से पाँच दिनों के बाद इसको धूप में रखिएगा, जिससे कि इसका पूरा इन्फ्यूज़न इसमें आ जाए, उसके बाद आप इस्तेमाल कर सकते हो। या फिर आप डबल बॉइलिंग मेथड की हेल्प से ही इसको झटपट बना करके इस्तेमाल कर सकते हो। तो देखिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच लिया है। क्वांटिटी आप ऑयल की ज़्यादा लोगे तो इसमें ज़्यादा पाउडर आपने ऐड करना है, तो मैंने कम क्वांटिटी ली है तो उस हिसाब से मैंने वन टीस्पून ही इसमें ऐड किया है। और ये बहुत ही तेज़ी से आपके बालों का झड़ना रोकेगा, आपके बालों को जड़ से मजबूत करेगा, काला बनाएगा, ब्लैक फॉर्म में करेगा। डे बाय डे आप इसको जब भी ऑयलिंग करते हो ना, तो ये वाला ऑयलिंग मेथड यूज़ कीजिए, बहुत ही अच्छी तरह से ये वर्क करता है। बालों का झड़ना भी रोकेगा और बालों को लंबा बनाएगा। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है मस्टर्ड ऑयल, यानी कि सरसों का तेल। ऑयलिंग करते हो तो ये वाला ऑयलिंग आप ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। तो यहाँ पर मैंने ये ऑयल डाल दिया है, इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और इसके साथ ही साथ आप अपना कोई भी फेवरेट ऑयल है वो भी डाल सकते हो। इसमें आप दो से तीन ऑयल भी मिक्स कर सकते हो। विटामिन ई का कैप्सूल हो गया, एसेंशियल ऑयल हो गया, लेमन भी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने नारियल का तेल इसमें ऐड कर दिया है। तो आप इसकी क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हो, पूरी आपकी चॉइस है। तो इस तरह से आपने इसको अच्छी तरह से डालना है, मिक्स करना है। और ये देखिए हमारा ऑयल ये हाफ बन करके रेडी है। इसका पूरा इन्फ्यूज़न आने तक आप इसको डबल बॉइलिंग मेथड में या फिर आप एक कांच के कंटेनर में इसको ऐड कर लीजिए। आप इसमें डायरेक्ट कड़ी पत्ता भी डाल सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आपने पाउडर फॉर्म बनाकर ही डालना है। डायरेक्ट कड़ी पत्ता डाल दीजिए और इसको धूप में रख दीजिएगा चार से पाँच दिन तक के लिए। धूप बहुत तेज़ है तो दो दिनों में ये रेडी हो जाएगा, नहीं तो एटलीस्ट थोड़े टाइम के लिए रख दीजिएगा चार से पाँच दिन तक के लिए और आपका ऑयल बन करके रेडी हो जाएगा।
तो इस तरह से आप ऐड कीजिए, अच्छी तरह से अपने बालों की मसाज कीजिए। और अगर आपके पास टाइम नहीं है ना तो दो घंटे आपने इसको अच्छी तरह से मसाज करने के बाद लगे हुए रहने देना है, नहीं तो पूरी रात लगे रहने दीजिएगा, बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। तो आई होप दोस्तों आप सबका आज की वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए with bell icon. Bye bye, take care.